जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये वीडियो आप सभी लोग के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, हेल्पफुल होने वाला है, इसलिए मैं कहना चाहूँगा कि वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। दोस्तों देखिए, जब से मैंने gds पर वीडियो बनाना स्टार्ट किया है दोस्तों, तब से मैं देख रहा हूं कि काफ़ी सारे बच्चे जो है वो मैसेज कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं और तरह तरह के सवाल जवाब कर रहे हैं। gds का इतना ज़्यादा क्रेज है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे छः प्रश्न यहाँ पे लिख रखा हूँ जो कि आप ही के द्वारा पूछा गया है और ये ऐसे प्रश्न है दोस्तों जो कि कॉमन है, सभी बच्चे जो है इसके बारे में जानना चाहते हैं। तो वो कौन कौन से सवाल है वो देख लीजिए। सबसे पहला सवाल यह है कि सर ये बताइए कि gds की जॉब टेम्प्रोरी है या परमानेंट है, उसके बारे में बताइए। अगर परमानेंट है तो कितने फीसदी परमानेंट है। उसके अलावा सर ये बताइए gds भर्ती में प्रमोशन होता है कि नहीं होता है, और अगर होता है तो क्या प्रोसेस है, कितने दिन के बाद प्रमोशन होता है, कैसे होता है। उसके अलावा अगला सवाल यह है कि gds भर्ती में ट्रांसफ़र होता है कि नहीं, ट्रांसफ़र अगर होता है तो कितने दिनों के बाद में हम ट्रांसफ़र ले सकते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि सर ये बताइए किस सर्कल से फॉर्म भरना सही रहेगा। ये समझ लीजिए कि 90% बच्चे ये सवाल जरूर करते हैं कि सर ये बताइए कि किस सर्कल से मैं अप्लाई कर दूं जिससे कि मेरा मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए। और काफ़ी सारे यूट्यूबर्स हैं जो कि बच्चों को बेवकूफ़ बना देते हैं कि आप यहाँ से अप्लाई कर दीजिए आपका हो जाएगा, वहाँ से अप्लाई कर दीजिए आपका हो जाएगा। इस पर मैं आपको बताऊँगा दोस्तों। उसके अलावा अगला सवाल यह है कि सैलरी कितनी मिलेगी सर, सैलरी में बढ़त होगी या नहीं होगी, इंक्रीमेंट जो है वो कितना मिलता है। उसके अलावा सबसे लास्ट सवाल यह है कि gds में जॉब करना चाहिए कि नहीं चाहिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग पहले सवाल की बात कर लेते हैं कि gds की जॉब जो है वो टेम्परेरी है कि परमानेंट है। तो दोस्तों मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये जो इसकी जॉब है ना, ये फुल्ली परमानेंट जॉब है, केंद्र सरकार की ये जॉब है दोस्तों, यानी कि सेंट्रल लेवल की ये वैकेंसी है। तो यहाँ पे टेम्प्रोरी शब्द का तो यूज ही मत कीजिए कि हाँ ये टेम्प्रोरी, पूरी तरीके से ये जो है दोस्तों परमानेंट जॉब है। लेकिन इसमें देखिए बेसिकली होता क्या है, बच्चों को क्यों लगता है कि टेम्प्रोरी जॉब है, क्योंकि चार से पाँच घंटे की ड्यूटी रहती है, सैलरी थोड़ी सी कम मिलती है, तो इस वजह से लोगों के मन में ये सवाल आता है कि सर क्या ये जो भर्ती है वो क्या टेम्प्रेरी है, क्या मुझे बाद में हटा दिया जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, आप जब तक चाहेंगे तब तक काम कीजिए, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, पैंसठ साल तक आप काम कर सकते हैं। यानी कि जॉब सिक्योरिटी की अगर हम लोग बात करेंगे ना दोस्तों, जॉब सिक्योरिटी जो है वो 100% जॉब सिक्योरिटी है। तो कहने का मतलब है किसी प्रकार का कोई टेम्पररी नहीं, पूरी तरीके से परमानेंट जॉब है दोस्तों। ये पहले क्वेश्चन का जवाब हो गया। अब अगला सवाल ये है कि सर ये बताइए gds भर्ती में प्रमोशन होता है कि नहीं होता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि gds भर्ती में देखिए प्रमोशन भी होता है, जिसके थ्रू आप जो है ऊंचे पद पर जाएंगे, आपकी सैलरी भी बढ़ेंगी और जो केंद्र सरकार की तरफ से जो भी सुविधाएं जो है मिलना होता है ना वो भी मिलता है, ठीक है ना। तो इसमें प्रोसीजर क्या होता है प्रमोशन का, कि इसमें बेसिकली डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है। देखिए अब आप लोग वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसमें जो होता है डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है, डिपार्टमेंटल एग्जाम के थ्रू आप जो है प्रमोशन ले सकते हैं। हर एक साल डेढ़ साल में gds के विभाग में प्रमोशन होता है, उसमें आप एग्जाम दीजिए और एग्जाम में अगर आप पास होते हैं तो आपका प्रमोशन हो जाएगा, आप ऊंचे पद पे भी जा सकते हैं, जिसमें कि आपकी सैलरी बढ़ेगी और सरकार की तरफ से जो भी आपको सुविधाएं सहूलियत मिलनी होगी वो आपको यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है, अब अगला नेक्स्ट सवाल ये आता है कि सर ये बताइए कि gds भर्ती में ट्रांसफ़र होता है कि नहीं होता है। तो जी हाँ दोस्तों, ट्रांसफ़र भी होता है, लेकिन इसमें कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि कम से कम आपको डेढ़ से दो साल, जी हाँ दोस्तों, डेढ़ से दो साल जो है पहले काम करना पड़ेगा, उसके बाद ही ट्रांसफ़र आप ले सकते हैं और केवल एक ही बार ट्रांसफ़र होगा दोस्तों। और ट्रांसफ़र करने का मतलब ये है कि अगर आप जैसे कि आप अपने घर से दूर डिवीज़न में कहीं पर काम कर रहे हैं, post office में काम कर रहे हैं, अब आपको लगता है कि नहीं मैं होम डिस्ट्रिक्ट में चला जाऊँ, तो वहाँ पर आप ट्रांसफ़र ले सकते हो, लेकिन उसमें कंडीशन ये है कि आपको जो है डेढ़ से दो साल वेट करना पड़ेगा। ये नहीं कि आपकी जॉब लगी और आप चाहते हैं कि बिल्कुल छः महीने के बाद ही मैं ट्रांसफ़र ले लूँ, तो ऐसा नहीं होता है। और कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगता है दोस्तों। देखिए डॉक्यूमेंट्स वगैरह अगर मैं सारा सब कुछ बताने लगूंगा ना तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगर ट्रांसफ़र रूल के रिगार्डिंग में अगर आप जानना चाहते हैं अच्छे तरीके से दोस्तों, तो आप जो है कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं इस पर एक सेपरेटेड वीडियो बना दूंगा, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं ट्रांसफ़र के लिए, उसके अलावा क्या प्रोसीजर होता है, सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको इसमें दूंगा, ठीक है ना। अब सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, 90% बच्चे जो है ये सवाल का जवाब जानना चाहते हैं कि सर ये बताइए कि मैं किस सर्कल से किस डिवीजन से अप्लाई कर दूं जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो जाए, मेरा मेरिट लिस्ट में नाम आ जाए। तो दोस्तों देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं, वो आपका डिपेंड करता है परसेंटेज पे। ये मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं दोस्तों, ये डिपेंड करता है आपके परसेंटेज पे कि आपके टेंथ में कितने परसेंटेज हैं। अगर मान लीजिए परसेंटेज कम है तो आपको होम डिस्ट्रिक्ट में नहीं अप्लाई करना है, होम डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई भी करना है तो वहां से अप्लाई करना है जहां के रूरल एरिया होता है। दोस्तों जानते हैं काफ़ी सारे यूट्यूबर्स हैं जो कि बच्चों को जो है भ्रमित करते हैं कि आप इस डिवीजन से अप्लाई कर दीजिए, इस सर्कल से अप्लाई कर दीजिए, आपका नाम आ जाएगा, आपके इतने परसेंटेज है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। देखिए अगर मान लीजिए मैं आपको बता रहा हूं कि आपके चलिए चाहे जितने भी परसेंटेज हो, ठीक है ना, अगर आप अदर स्टेट से फॉर्म को फिल कर दीजिए, ठीक है ना, जैसे यूपी के लखनऊ में आप रहने वाले हैं लेकिन आपने उत्तराखंड से फॉर्म को फिल कर दिया, तो उसमें होगा क्या कि बारह चौदह हज़ार की नौकरी है दोस्तों, आप कितने दिन तक सर्वाइव करोगे ये बताइए। उसके बाद आपको करना क्या पड़ेगा कि ट्रांसफ़र लेना पड़ेगा, लेकिन ट्रांसफ़र इतनी जल्दी तो होगा नहीं, उसमें आपको डेढ़ साल दो साल का समय लगेगा, तब तक के लिए सर्वाइव करने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो इस वजह से काफ़ी सारे बच्चे जो हैं ये नौकरी छोड़ भी देते हैं। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि कोशिश ये कीजिएगा कि अगर होम डिस्ट्रिक्ट में आपका जो है सिलेक्शन हो जाता है, जॉब हो जाता है ना, तो सबसे बेस्ट रहेगा। कहने का मतलब घर के घर में भी आप रहोगे, चौदह से पंद्रह हज़ार आप कमाओगे भी, उसके अलावा अगर आप पढ़ाई लिखाई भी करना चाहते हो आगे तो वो भी कर सकते हो, क्योंकि आप सभी लोग को मालूम है दोस्तों चार से पाँच घंटे की ड्यूटी रहती है भारतीय डाक विभाग के इस जॉब में, ठीक है ना, कोई आठ घंटे का ड्यूटी आपको नहीं दिया जाता है दोस्तों। तो इसलिए मेरी मानिएगा दोस्तों, तो कोशिश ये कीजिएगा कि देखिए, अगर आपके परसेंटेज कम है और आपको लगता है कि मुझे नौकरी की सख्त ज़रूरत है तो आप अदर स्टेट से तो आप अदर स्टेट से फॉर्म को फिल कर सकते हो, जैसे नॉर्थ ईस्ट वगैरह हो गया, उसके अलावा असम हो गया, या फिर अगर आप यूपी से आते हो तो यूपी से उस क्षेत्र को चुनिएगा जो कि ग्रामीण एरिया हो, ठीक है ना, यानी कि रूरल क्षेत्र को चुनिएगा, क्योंकि बच्चे वहाँ पर जाना कम पसंद करते हैं, रूरल क्षेत्र में सुविधाएँ थोड़ी सी कम रहती है, तो वहाँ पर ज़्यादा जो है कंपटीशन नहीं है, इसलिए वहाँ पर थोड़ा सा मेरिट कम जाता है, लेकिन उतना भी कम नहीं जाता है। अगर आपके नाइन्टी वन, अगर आपके 90 परसेंट है या फिर 92 परसेंट है ना, तो आपका सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा है। फर्स्ट मेरिट लिस्ट में नहीं आएगा तो सेकंड में आएगा, सेकंड में नहीं आएगा तो थर्ड में आएगा, क्योंकि शेड्यूल सेकंड की वैकेंसी की अगर हम बात करेंगे तो दोस्तों तीस हज़ार से भी ज़्यादा पोस्ट पे ये वैकेंसी आई है, तीस हज़ार इकतालीस पोस्ट पे, तो आपके लिए बिल्कुल गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसको आप लोग बिल्कुल मत गवाइएगा दोस्तों। अगला सवाल क्या है कि सर ये बताइए कि सैलरी कितनी मिलेगी और सैलरी में बढ़त होगी कि नहीं होगी। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एक साल में तीन बार सैलरी जो है बढ़ती है। कितना बढ़ता है वो मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए, अगर कोई साल की शुरुआत होती है तो जनवरी महीने में तीन प्रतिशत का जो है डीए मिलता है दोस्तों, तीन प्रतिशत का डीए आपको मिलेगा कोई भी साल स्टार्ट होगा तो। और अगर मान लीजिए कि आपकी ज्वाइनिंग जुलाई या अगस्त की है ना, तो उसमें क्या होगा कि अगले साल से, यानी कि जिस जुलाई और अगस्त से आपने ज्वाइनिंग किया है उसके अगले साल से आपको तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा, तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा दोस्तों। और उसके बाद क्या होता है, उसी साल से जुलाई और अगस्त में आपको एक और डीए मिलता है, वो मिलता है तीन से चार परसेंट। जी हाँ दोस्तों, तीन से चार परसेंट का डीए मिलता है, लेकिन ये पैसा जो है आपको हर महीने नहीं मिलेंगे, ये पैसा आपको मिलेगा चार महीने छः महीने में इकट्ठा आपको मिलेगा, आपके अकाउंट में आएगा, ठीक है ना। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि एक साल में आपको तीन तीन छः चार दस, यानी कि दस प्रतिशत का इंक्रीमेंट देखने को आपको मिलेगा दोस्तों। तो और ये हर साल आपको देखने को मिलेगा, ये दस परसेंट का इंक्रीमेंट जो है वो हर साल देखने को मिलेगा। तो कहने का मतलब है कि अगर आप एबीपीएम के लिए चयनित होते हो, आपकी शुरुआती सैलरी दस हज़ार है, ठीक है ना, तो ये बढ़ करके कम से कम दोस्तों, क्योंकि इसमें दस परसेंट का इंक्रीमेंट भी जुड़ेगा, तो ये चौदह हज़ार के आसपास शुरुआती सैलरी आपकी होगी दोस्तों। उसके अलावा अगर आप बीपीएम पोस्ट के लिए अगर चयनित होते हो तो शुरुआती सैलरी इसमें चूँकि बारह हज़ार है और इसमें भी दस परसेंट का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा, तो लगभग सोलह से सत्रह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी बीपीएम के पोस्ट पे दी जाएगी। और समय जैसे जैसे अभी इसमें गुजारेंगे आप, दो से तीन साल होगा ना, सैलरी बढ़ जाएगी, बीस से पच्चीस हज़ार, बाईस हज़ार सैलरी आपकी जरूर होगी। पच्चीस हज़ार तो भले ही ना हो, लेकिन बाईस हज़ार सैलरी आपकी जरूर हो जाएगी दोस्तों, ठीक है ना। तो हर साल जो है दस परसेंट का इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा, कहने का मतलब ये है। तो सैलरी आप लोग ये मत सोचिएगा कि केवल दस हज़ार बारह हज़ार में ही मैं रह जाऊँगा, नहीं, आपकी सैलरी आगे चल के बीस बाईस हज़ार रुपये तक हो जाएगी।
अब अगला और सबसे लास्ट सवाल ये है कि सर ये बता दीजिए कि gds में जॉब करना चाहिए कि नहीं चाहिए। तो दोस्तों देखिए, इस पर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताना चाहूँगा कि ये डिपेंड करता है आपके घर की परिस्थितियों के ऊपर। अगर आप स्टूडेंट्स हो या फिर उसके अलावा अगर आप कोई प्राइवेट जॉब करते हो तो प्राइवेट जॉब की तो कोई वैल्यू है नहीं दोस्तों, आज है कल नहीं है, ठीक है ना। और घर की कंडीशन अगर आपकी ख़राब है तो दोस्तों ये जो भर्ती है ना आपके लिए एक वरदान साबित होगी, ठीक है ना। आपको ज़रूर जॉब करनी चाहिए दोस्तों। और दूसरी चीज़ ये है, दूसरा कंडीशन ये है कि अगर आपके घर का जो स्थिति है, आर्थिक स्थिति अच्छा है, मजबूत है दोस्तों, तो आपको अगर पढ़ने में भी अगर आप तेज़ हैं तो आपको ये चाहिए कि आप इससे अच्छी वैकेंसी जो है, तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आप इससे अच्छा जॉब कीजिए ना। अगर आप एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल या फिर अगर आपको डिफेंस में जाना चाहते हैं, इंटरेस्ट है, तो दोस्तों उसकी तैयारी कीजिए। वहाँ पे आपको जो है इससे अच्छा सुविधा भी मिलेगा, इससे अच्छा सैलरी भी मिलेगा। तो आप इसके पीछे क्यों इतना ज़्यादा पागल हो? कहने का मतलब ये है, अगर आप पढ़ने में तेज़ हो, आपको लगता है कि नहीं यार मैं इससे अच्छा जॉब कर सकता हूँ, मैं C H S L, C G L crack कर सकता हूँ, तो फिर ये जॉब आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, फिर आप ये जॉब मत कीजिए, ठीक है ना। तो ये कहने का मतलब है दोस्तों, फिर जाइए आप C G L, C H S L या फिर डिफेंस की तैयारी कीजिए और वहाँ पे फाइट कीजिए और उसे क्रैक कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। काफ़ी सारे बच्चे जानते हैं इस भर्ती को लेकर के एकदम पागल हो गए हैं। तो मैं कहना चाहता हूँ यार, किसी चीज़ के पीछे इतना मत पागल हो जाओ कि बिल्कुल से सब कुछ भूल जाओ, ठीक है ना, ये सही नहीं है। कहने का मतलब यह है कि अगर आपको लगता है कि नहीं आपको सख्त ज़रूरत है नौकरी की, तो ठीक है आप अप्लाई कीजिए, क्योंकि मेरिट बेस्ड सिलेक्शन होना, इसमें कोई किसी प्रकार का एग्ज़ाम तो होगा नहीं कि आप जो है फॉर्म फिल करने के बाद आप सोचोगे कि इसमें मैं कुछ कर पाऊंगा, क्या कर पाओगे यार। बस आप डिवीजन सिलेक्ट कर सकते हो, पोस्ट प्रेफरेंस अच्छी तरीके से दे सकते हो, है ना, सर्कल सिलेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा आपके हाथ में कुछ भी नहीं है मेरे दोस्त। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग जो है ठीक है अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर दीजिए, अप्लाई कीजिए और उसके बाद जो है आप लोग बिल्कुल पूरी तरीके से चिल हो जाइए, ठीक है ना। और अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हैं तो ये सारी छोटी छोटी बातें बताने की ज़रूरत नहीं है, इतना मेंटली स्ट्रांग आप लोग खुद ही हैं कि ये सब छोटी छोटे डिसीजन आप लोग खुद ले सकते हो, ठीक है ना। और फिर भी अगर प्रॉब्लम होती है तो दोस्तों मैं हूँ आपका मार्गदर्शक, मैं हमेशा आपका मार्गदर्शन करता रहूँगा। इस वजह से अगर आप लोग चैनल पे पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर के ज्वाइन हो जाइए दोस्तों, क्योंकि स्पेशल वीडियोस वगैरह जो भी आती हैं या फिर पीडीएफ आता है या फिर किसी चीज़ का रिजल्ट आता है तो मैं वहाँ पर डाल देता हूँ, जिससे कि आपको काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर बेनिफिट होगा, हेल्प मिलेगी, ठीक है ना। और ये जो चेहरे पे पसीना आप मेरे देख रहे हैं, काफ़ी यहाँ पे टेम्परेचर जो है रूम का काफ़ी गर्म है दोस्तों, इस वजह से आप मेरे चेहरे पर पसीना देख रहे हो। लेकिन खैर आपके लिए जो है थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है तो मैं कोई दिक्कत नहीं है, मैं करूंगा। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब मुझे अंदर से मोटिवेट करता है आगे वीडियो बनाने के लिए। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।